नमस्कार, आपका स्वागत है IndiaVoice पर। मैं हूं आपके साथ रितु। चलिए बुलेटिन की शुरुआत करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर के साथ। इस वक्त की बड़ी खबर जो कि लखनऊ से सामने आ रही है। लखनऊ के गोला गोकर्णनाथ सीट के लिए बीजेपी और सपा ने प्रत्याशी घोषित कर दिए हैं। बीजेपी ने अब अमन गिरी को प्रत्याशी घोषित किया है। गोला गोकर्णनाथ उपचुनाव में अमन गिरी होंगे बीजेपी की तरफ से प्रत्याशी। दिवंगत विधायक अरविंद गिरी के बेटे हैं अमन गिरी। सपा ने विनय तिवारी को बनाया था अपना प्रत्याशी। इससे पहले आपको बता दें, जिस तरह से अरविंद गिरी के निधन के बाद उपचुनाव की घोषणा की गई, विधायक अरविंद गिरी जिनका निधन हो गया था, जिसकी वजह से ये सीट खाली हुई और इसी पर अब उपचुनाव होना है। इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे साथ हमारे सहयोगी प्रियम जुड़ गए। प्रियम, जिस तरह से अब अरविंद गिरी जो कि विधायक थे, उनकी निधन के बाद जो ये सीट खाली हुई, अब इस पर उपचुनाव होने हैं, ऐसे में क्या कुछ समीकरण बैठ रहे हैं? अब बीजेपी की तरफ से भी अमन गिरी को प्रत्याशी घोषित कर दिया गया है।
बिल्कुल बबीता, देखिए जिस तरीके से लखीमपुर की जो गोला गोकर्णनाथ सीट है उसके जो विधायक थे अरविंद गिरी, उनकी हार्ट अटैक की वजह से मौत हुई थी, तो जिसके बाद वो सीट खाली थी और उस सीट को लेकर चुनाव आयोग की तरफ से उपचुनाव को लेकर घोषणा कर दी गई है। 3 तारीख को इस सीट को लेकर मतदान होना है, 6 तारीख को इसके नतीजे आएंगे। दोनों ही पार्टियां जोर कर रही हैं कि उस सीट को वापस से जीता जाए, उस जीत पर जो है प्रयास किया जाए कि जीत सीट जो है अपने खेमे में की जाए। चूँकि वो सीट बीजेपी की थी, इसलिए बीजेपी के लिए ज़्यादा अहम है कि उस सीट को वापस जीत के जो है अपने खेमे में ही रखा जाए। तो इसीलिए जो दोनों पार्टी हैं उनकी तरफ से दोनों ही प्रत्याशियों के नाम जो है उनकी घोषणा कर दी गई है। समाजवादी पार्टी की तरफ से उस सीट गोला गोकर्णनाथ सीट के लिए विनय तिवारी को प्रत्याशी के तौर पर जो है उतारा गया है, जबकि बीजेपी की बात करें तो उन्होंने अमन गिरी को जो है वो प्रत्याशी के तौर पर बनाया है। दोनों ही पार्टियां पूरी जद्दोजहद में लगी हैं कि दोनों ही सीटों को लेकर पार्टी जो इस सीट पे जो चुनाव होना है, दोनों ही पार्टियां उसको अपने अपने खेमे में करने के लिए लगी हैं और इसीलिए समीकरणों को साधने का प्रयास किया गया है। चूँकि वहाँ पर देखें तो जो समीकरण है उसको ध्यान में रखते हुए पूरी तरह से ये प्रयास किया गया है कि वहाँ पर सीट को जो है वो जीता जाए। समाजवादी पार्टी का जहाँ प्रयास होगा कि उस सीट को अपने खेमे में लाया जाए, तो उससे कहीं ना कहीं एक तरफ जहां समाजवादी पार्टी का मनोबल बढ़ेगा, पार्टी के लिए एक बेहतर पॉजिटिव मैसेज होगा, वहीं दूसरी बीजेपी के लिए बड़ा चैलेंज है, चूंकि उसके पास ये सीट थी और अब उसको जीतना है, तो यानी कि उसको अपनी सीट बचानी है बीजेपी को, और समाजवादी पार्टी जो है वो चाहेगी कि उसके खेमे में ये सीट जाए। दोनों ही पार्टियों की तरफ से जोरदार टक्कर देखने को मिल रही है, लेकिन देखना होगा ये सीट किसके खेमे में जाती है। वो असल तस्वीर जो है 6 तारीख को जो चुनावी नतीजे आएंगे उसमें साफ होगी।
प्रियम, जिस तरह से अभी आपने बताया कि जो सपा की तरफ से विनय तिवारी को प्रत्याशी घोषित किया गया है और इसी कड़ी में अब बीजेपी ने भी विधायक अरविंद गिरी के बेटे को ही, अमन गिरी को ही अब अपना प्रत्याशी बना दिया है। ऐसे में बीजेपी की तरफ से ये कोशिश रहेगी कि उनकी जो सीट है वो सेफ रहे, वो उन्हीं के पक्ष में रहे। ऐसे में क्या कुछ प्रयास को अभी तक किए गए हैं बीजेपी की तरफ से?
देखिए, बीजेपी की तरफ से सीधी सी बात है कि देखिए, अगर जाति समीकरणों की बात करें तो वहाँ पे जो मतदाता है उनके आधार पर ही इस बात का फैसला किया गया और चूंकि सीट अरविंद गिरी के पास थी तो ऐसे में अब उनके बेटे को जो है अमन गिरी जो उनके बेटे हैं उनको ये मौका दिया गया है पार्टी की तरफ से कि वहाँ पर वापस से जो वोट एक 2022 के चुनाव में देखने को मिला था, बड़ी संख्या में जो लोग थे उनके साथ जुड़े थे, तो वो जुड़े और शायद इसी को लेकर पूरा ये प्रयास किया गया है कि अमन गिरी को वापस टिकट देकर इस बात को पुष्टि करने की कोशिश की गई है कि वहां पर जो पूरा समीकरण रहे हैं पार्टी के, चूंकि अगर आप देखें तो अरविंद गिरी अलग अलग पार्टियों में रहे, समाजवादी पार्टी में भी लंबे समय तक वो जुड़े रहे, उसके बाद में वो बीजेपी पर जुड़े रहे, तो कहीं ना कहीं उसका पूरा ये प्रयास किया गया है कि उस सीट को सुरक्षित रखा जाए। और चूंकि बीजेपी के लिए एक साख की बात है कि चूंकि वो उसके खेमे की सीट थी और अगर वो वहां पर समाजवादी पार्टी जीतने में कामयाब होती है तो वो कहीं ना कहीं बीजेपी के लिए एक बेहतर मैसेज नहीं होगा और समाजवादी पार्टी पूरी जद्दोजहद में लगी है कि उस सीट को जीते जिससे उसके कार्यकर्ताओं का मनोबल बढ़े।
बिल्कुल प्रियम, जिस तरह से आपने बताया कि बीजेपी का यही पक्ष रहेगा कि वो अपनी सीट को सेफ रख पाए। बिल्कुल बने रहिए प्रियम हमारे साथ, हम आगे भी आपका रुख करेंगे। अगली खबर UP के लखनऊ से, जहां पर बीजेपी निकाय चुनाव को लेकर बड़ी अहम बैठक हो रही है। बैठक में चुनावी प्रत्याशी जो कि बैठक में ये देखा जाएगा कि कैसे आगे के चुनाव जो निकाय चुनाव होना है, ऐसे में प्रत्याशी चुनाव प्रबंधन इस पर चर्चा करेगा कि बूथ प्रबंधन, चुनावी रैली और चुनावी मुद्दों पर मंथन किया जाएगा। कानपुर, बुंदेलखंड और के नेताओं से ये जो बैठक की जाएगी, ये बैठक संपन्न होने के बाद पता चलेगा कि आगे की रणनीति क्या तैयार होती है। 1:30 बजे ब्रज पश्चिम क्षेत्र के पदाधिकारी की बैठक होगी, इसमें शुरू हो जाएगी, जिसमें दोपहर 3 बजे काशी और गोरखपुर क्षेत्र की बैठक होगी। आपको बता दें कि ज्यादा जानकारी के लिए निकाय चुनाव प्रभारी, सह प्रभारी और संयोजकों की बैठक होगी, जिसमें कि शाम 5 बजे 17 नगर निगम के प्रभारियों की बैठक की जाएगी। सह प्रभारी और चुनाव संयोजकों की अहम बैठक और समीक्षा होगी, जिसमें कि बीजेपी ने अपनी टीम में 6 क्षेत्र को बांट दिया है, 6 क्षेत्रों में बांट दिया अपनी टीम को। अब अलग अलग 6 जगहों पर 6 क्षेत्रों में इनकी टीम काम करेगी, अलग अलग मोर्चों में काम करेगी। केशव प्रसाद मौर्य को वाराणसी नगर निगम का जिम्मा दिया गया है, ब्रजेश पाठक को आगरा नगर निगम की जिम्मेदारी दी गई है। साथ ही साथ आपको बता दें असीम अरुण जिनको अहम जिम्मा दिया गया है सहारनपुर नगर निगम का। ऐसे में आपको हम बड़ी ब्रेकिंग दे रहे हैं, जहां पर निकाय चुनाव को लेकर 6 क्षेत्रों में बांट दिया है बीजेपी ने। अब बीजेपी मंथन में जुट गई है। इसी पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ प्रियम बने हुए हैं। प्रियम, जिस तरह से निकाय चुनाव का ऐलान कर दिया गया है और अब बीजेपी की तरफ से मंथन किया जा रहा है, क्या कुछ इसमें सामने आएगा इस मंथन में?
बिल्कुल, देखिए निकाय चुनाव को लेकर पार्टी की तरफ से आज ही एक अहम बैठक जो है वो बुलाई गई है। सुबह 10:30 बजे से ये बैठक चल रही है, जिसमें सबसे पहले जो बैठक हुई है वो कानपुर और बुंदेलखंड क्षेत्र को लेकर हुई है कि वहाँ के क्या समीकरण है, वहाँ पर किस तरीके की रणनीति की आवश्यकता है, वहाँ पे कौन से समीकरण ऐसे बन रहे हैं, प्रत्याशियों का जो चुनाव होगा वो किस आधार पर होगा, क्या समीकरण वो होंगे, चाहे वो जाति समीकरणों की बात हो, क्षेत्रीय समीकरणों की बात है, जो प्रभारी बनाए जाएंगे उनको क्या दायित्व दिए जाएंगे, किस तरीके का फीडबैक मिल रहा है, सर्वे रिपोर्ट क्या कुछ कहती है, इन सभी चीजों को लेकर आज इस जो पहला सेगमेंट हुआ है उसमें चर्चा हुई है। अब इसके बाद दूसरा सेगमेंट होना है जिसमें ब्रज और पश्चिम को लेकर इस बैठक में चर्चा होगी। खुद प्रदेश अध्यक्ष जो है भूपेंद्र चौधरी, उनके लिए ये पहली जिम्मेदारी है कि जब बतौर प्रदेश अध्यक्ष के तौर पर उनका ये पहली परीक्षा होगी जब निकाय चुनाव में पार्टी उतरने जा रही है, तो उसको लेकर सभी रणनीतियां पूरी तरह से बनाई जा रही हैं और उसमें पूरा जोर दिया जा रहा है कि क्या वो समीकरण है जिनको वो साधने का प्रयास किया जाए, किस सीट पर क्या समीकरण बने, इन सभी चीजों को पूरी तरह से साधने का प्रयास जो है वो किया जा रहा है। और इसीलिए ये मंथन देखें तो लगातार जारी है। केशव प्रसाद मौर्य भी बैठक में मौजूद हैं, जो मंत्री हैं वो मौजूद हैं, सांसद हैं उनको बुलाया गया है, जो क्षेत्रीय नेता हैं उनको बुलाया गया है, जो जिला अध्यक्ष हैं उनको भी बुलाया गया है। तो सभी लोग इस बैठक में शामिल हैं और साफ तौर पर सभी का एक लक्ष्य है कि क्या रणनीति बनती हुई दिखाई दे रही है, क्या समीकरण बनते हुए दिखाई दे रहे हैं, इनको लेकर इसमें चर्चा की जाए। और लगातार अगर आप देखें तो अलग अलग सेगमेंट में आज की बैठक को जो है वो बांटा गया है। पहले जो बैठक हुई है वो कानपुर बुंदेलखंड को लेकर हुई है। अब से मैच कुछ देर बाद जो दूसरा सेशन शुरू होगा उसमें पश्चिम और ब्रज को लेकर जो है उस बैठक में जो है चर्चा की जाएगी। इसी तरीके से तीसरा सेगमेंट होना है जो 3:30 बजे से बैठक शुरू होगी। 5 बजे जो नगर निकायों के जो प्रभारी हैं उनके साथ में बैठक होगी। 17 नगर निकाय नगर निगम जो है उनके जो प्रभारी हैं उनके साथ में बैठक की जाएगी, सह प्रभारियों के साथ में बैठक की जाएगी और उसमें साफ तौर पर क्या समीकरण बनते हुए नजर आ रहे हैं, इन सभी चीजों को लेकर इस बैठक में जो है वो चर्चा की जा रही, मंथन किया जा रहा है कि किस तरीके से पार्टी ने जो पिछले जो नतीजे रहे हैं उसमें किस तरीके जो सीटें बीजेपी ने जीती थी उनको बचाना है और जो सीटें नहीं जीत पाए थे उनमें हार की क्या वजह थी, इसको लेकर भी मंथन किया जा रहा है और उस वजह को दूर करना है। इस बार उन सीटों को भी जीतने का लक्ष्य जो है वो बीजेपी की तरफ से रखा जा रहा है।
प्रियम, जिस तरह से सामने बात आई है कि अब 6 क्षेत्रों में बीजेपी ने बांट दिया है और 6 क्षेत्रों में बांट करके अलग अलग क्षेत्रों को साधने की कोशिश की जाएगी। केशव प्रसाद मौर्य ने वाराणसी का उनको जिम्मेदारी दी गई है, ऐसे में असीम अरुण को सहारनपुर नगर निगम की जिम्मेदारी दी गई है। तो क्या कुछ ऐसे क्षेत्रों में क्या कुछ नाम सामने आए, बाकी की जानकारी जरा दीजिए हमारे दर्शकों को।
देखिए, जिस तरीके से जो पूरा प्रदेश है, क्योंकि काफी बड़ा प्रदेश है, तो उसमें हर जगह की अलग अलग रणनीति बनाई, इसलिए उसको 6 भागों में पार्टी की तरफ से बांटा गया है, जिसमें वाराणसी क्षेत्र की जो जिम्मेदारी है वो डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य को दी गई है। जिस तरीके से आगरा नगर निगम की जो जिम्मेदारी है वो ब्रजेश पाठक को दी गई है, सहारनपुर नगर निगम की जो जिम्मेदारी है वो असीम अरुण को दी गई है। तो इस तरह से अलग अलग जो 6 सेक्टर्स में बांटा गया है उसमें अलग अलग लोगों को इसकी जिम्मेदारी दी गई है और सबको लक्ष्य दिया गया है कि वो वहां पर जाएं, विशेष तौर पर फोकस करें और वहां के समीकरणों को समझें, देखें और वहां के लिए क्या उनकी जो रिपोर्ट है वो प्रदेश कार्यालय पर वो सबमिट करेंगे। उसके आधार पर ही जो है आगे के चुनावों की जो घोषणा है और जो जो प्रत्याशी हैं उनकी घोषणा की जाएगी कि किस सीट पर कौन सा प्रत्याशी उतारा जाए, क्या समीकरण है, लोगों का क्या मूड है, आम जनमानस जो है उसका वहां पर क्या मूड बनता हुआ दिखाई दे रहा है, बीजेपी को लेकर लोगों के बीच में क्या कुछ राय है, इंटरनल सर्वे रिपोर्ट जो है वो क्या कुछ इंडिकेट कर रही है, इन सभी चीजों को लेकर जो है वो चर्चा होगी और जो जिम्मेदारी दी गई है उसमें इन सभी चीजों को समझना होगा, वहाँ के क्या समीकरण है और इन सभी चीजों को लेकर ही आज बीजेपी प्रदेश मुख्यालय पर सुबह से ये मंथन जारी है।
बिल्कुल, तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद प्रियम। अगली खबर जो कि आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत से जुड़ी हुई है। आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत 3 दिवसीय कानपुर दौरे में पहुंचे, जहां पर राष्ट्रीय स्वयंसेवक प्रमुख मोहन भागवत कानपुर दौरे के लिए पहुंचे। आज रात 9:35 से शुरू हो जाएगी। राजधानी एक्सप्रेसवे से सेंट्रल स्टेशन पहुंचेंगे मोहन भागवत। ऐसे में बड़ी जानकारी हम आपको दे रहे हैं, जिसमें कि राजधानी एक्सप्रेस से सेंट्रल स्टेशन पहुंचेंगे मोहन भागवत। ऐसे में सेंट्रल स्टेशन पर पुलिस ने कड़ी सुरक्षा व्यवस्था कर रखी है। आपको ज्यादा जानकारी के लिए बता दें कि मोहन भागवत स्वर संगम घोष शिविर में भी शिरकत कर सकते हैं। ऐसे में नानराव पार्क में वाल्मीकि जयंती के कार्यक्रम में भी वो हिस्सा ले सकते हैं। संघ प्रमुख प्रांतीय पदाधिकारियों के साथ बैठक करेंगे, इसमें संबोधित भी करेंगे उनको और उनके साथ समीक्षा करेंगे, जिसमें कि संघ प्रमुख 3 दिन के दीनदयाल उपाध्याय विद्यालय में ही इसका वहां पे वो प्रवास करेंगे। बता दें कि बड़ी जानकारी हम आपको दे रहे हैं, जिसमें कि नानराव पार्क में वाल्मीकि जयंती कार्यक्रम में भी वो शिरकत करेंगे। ऐसे में आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत 3 दिवसीय कानपुर दौरे पर पहुंचे हैं। इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे साथ हमारे सहयोगी मोहम्मद असलम जुड़ गए। मोहम्मद असलम, जिस तरह से ये सामने आया है कि प्रमुख मोहन भागवत, आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत कानपुर दौरे पर है और ऐसे में कई वो जो समीक्षा बैठक करने की खबरें सामने आई है, क्या कुछ होगा इस दौरान?
जी बिल्कुल, संघ प्रमुख मोहन भागवत आज शाम रात 9:30 बजे कानपुर सेंट्रल स्टेशन पहुंचेंगे और दिल्ली से रवाना होंगे। उसके बाद वो सीधा बाई रोड दीनदयाल उपाध्याय जो विद्यालय है जहां पर स्वर घोष कार्यक्रम होना है वहां पर शिरकत करेंगे। हालांकि वो दूसरे दिन है और रात्रि वहीं पर प्रवास भी करेंगे। और उनकी सुरक्षा व्यवस्था को अगर हम लेकर बात करें तो वहां पर सेंट्रल स्टेशन से लेकर जहां पर उनको जाना है वहां भी भारी सुरक्षा बल तैनात किया गया था। और यहाँ पर वहां पर जहां पर कार्यक्रम है अस्थायी जो हॉस्पिटल है उसको भी बनाया गया है 3 दिन के लिए और वहां पर 24 घंटे जो डॉक्टर्स हैं उनकी टीम मौजूद रहेगी। इसके अलावा उनको जो वाल्मीकि जयंती है उसमें भी हिस्सा लेंगे। तो ऐसे करके 3 दिवसीय जो उनका यहाँ पर कानपुर दौरा है उसमें वो लगातार कई कार्यक्रम में हिस्सा लेंगे। और जो प्रांतीय जो संघ के लोग हैं, जो पदाधिकारी हैं, उनसे उनके साथ मीटिंग करेंगे, उनसे जो है बातचीत भी करेंगे, बताया जा रहा है संबोधित करेंगे। और भी कई ऐसे कार्यक्रम हैं जिसमें जो 1-1 घंटे या 2-2 घंटे जो संघ प्रमुख हैं वो हिस्सा लेकर उसमें शिरकत करेंगे और लोगों को संबोधित करेंगे। जी
मोहम्मद असलम, जिस तरह से बताया गया है कि वो शिविर जो कि संघ घोष शिविर भी लगाया जाएगा, उसमें शिरकत करेंगे। ऐसे में क्या कुछ उसमें सुरक्षा के मायने होंगे और कौन कौन विशिष्ट अतिथि भी वहां पे पहुंच सकते हैं?
देखिए, संघ की बात करें तो अभी उनका जो प्रोटोकॉल आया है उसके हिसाब से वो 9:30 बजे आज यहाँ पर कानपुर में पहुंचेंगे। उसके बाद से जो उनके कार्यक्रम बीते दिन के जो कल आज यहाँ से पहुंचेंगे, कल से शुरू हो जाएंगे। कल जो सबसे पहला कार्यक्रम होगा वो स्वर घोष कार्यक्रम होगा। उसको लेकर जो तैयारियां थी वहां पर जो इंस्ट्रूमेंट थे और जो जिस भी तरह के जो भी इंस्ट्रूमेंट आते हैं वो भी आ गए, तबला वादक वगैरह सब वहां पर पहुंच चुके हैं और पूरी तैयारियां जो है वो जोरों शोरों से चल रही हैं। उसका एक मैसेज भी है, जो युवा पीढ़ी है वो भी उनको जो है सांस्कृतिक तौर पर इस पर जोड़ना है, तो ऐसे में ये एक मैसेज के लिए किया जा रहा है। और इसके अलावा जो अन्य कार्यक्रम है उसको लेकर भी पूरी जो तैयारी है वो कर ली गई है और उनके लिए सुरक्षा के लिहाज से भी जो तमाम इंतजाम है वो भी किए गए हैं, जो चाहे सेंट्रल रेलवे स्टेशन पर हो या फिर जहां पर वो प्रवास करेंगे विद्यालय में, वहां पर भी भारी सुरक्षा बल तैनात रहेगी। जो इंतजाम है वो कल से ही शुरू कर दिए गए थे, अभी कुछ देर पहले ही प्रोटोकॉल भी यहाँ पर आ गया है। तो ऐसे में जो पुलिस है वो पूरी तरह से मुस्तैद है और जो कार्यक्रम यहाँ पर भी होने हैं वहां पर भी सारे तरीके से जो कमिश्नर है कानपुर के, उन्होंने इंतजाम को पुख्ता कर लिया है। जी।
धन्यवाद मोहम्मद असलम तमाम जानकारी देने के लिए। चलिए रुख करते हैं अगली खबर का, जो कि UP के लखनऊ से सामने आ रही है। UP के लखनऊ में कौशल राज शर्मा वाराणसी के नए कमिश्नर बनाए गए हैं। डीएम वाराणसी कौशल राज शर्मा बनाए गए हैं। बड़ी जानकारी हम आपको दे रहे हैं, जिसमें कमिश्नर बनाए गए हैं कौशल राज शर्मा। दीपक जैस अग्रवाल केंद्र में प्रतिनियुक्ति के लिए रिलीव किया गया। ऐसे में वाराणसी में फिलहाल अभी नए डीएम की तैनाती नहीं हुई है। मंडलायुक्त कौशल राज शर्मा को डीएम का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। पूर्व में कौशल राज शर्मा को बनाया गया था प्रयागराज का कमिश्नर। 24 घंटे के भीतर ही इस पर रोक लगा दी गई और तबादला हो गया है। मंडलायुक्त कौशल राज शर्मा, जिसमें कि नए कमिश्नर बनाए गए हैं। प्रयागराज के कमिश्नर वो पहले थे, अब ऐसे में पूर्व में वो प्रयागराज के कमिश्नर रह चुके हैं। 24 घंटे के अंदर इस पर रोक लगा दी गई और तबादला कर दिया गया है। कौशल राज शर्मा वाराणसी के नए कमिश्नर बनाए गए हैं। बड़ी अपडेट और बड़ी ब्रेकिंग हम आपको बता रहे हैं, जिसमें लखनऊ का ये जो लखनऊ से खबर सामने आई, डीएम वाराणसी कौशल राज शर्मा कमिश्नर बनाए गए हैं। वाराणसी में फिलहाल अभी नए डीएम की तैनाती नहीं हुई है। ऐसे में आपको बड़ी बड़ी अपडेट देते हैं। मंडलायुक्त कौशल राज शर्मा को डीएम का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है।
चलिए आपको सीधे लिए चलते हैं रुद्रप्रयाग, जहां पर सीएम पुष्कर सिंह धामी चेक वितरित कर रहे हैं।
9,50,000 की धनराशि है। श्री प्रेम सिंह सजवान जी, श्री 2,70,000 की धनराशि का चेक इन्हें वितरित किया जा रहा है। श्री जितेंद्र सिंह जी, इन्हें भी 9 लाख की धनराशि का चेक प्रदान किया जा रहा है। इसके बाद श्रीमती सुंदरी देवी जी, इन्हें 50,000 की धनराशि का चेक वितरित किया जाएगा। इसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए श्रीमती रेखा देवी जी, 50,000 की धनराशि का चेक इन्हें दिया जा रहा है माननीय मुख्यमंत्री जी द्वारा। और पुनः आप सभी से कहना चाहूंगा कि तालियां आप बजाएंगे, करतल ध्वनि से इसका प्रोत्साहित करेंगे। श्रीमती दीपा देवी जी, 50,000 की धनराशि इन्हें वितरित की गई है। श्री इसके बाद मत्स्य विभाग, उद्योग विभाग द्वारा जो धनराशि के चेक वितरित किए गए हैं, ये माननीय मुख्यमंत्री जी सरकार की महत्वाकांक्षी योजना है मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना। अगला विभाग मत्स्य विभाग, जिनके धनराशि के चेक वितरित किए जाने हैं और इसमें सबसे पहले लाभार्थी है मत्स्य पालन विविधीकरण के श्री राजेंद्र लाल जी, 83,000 की धनराशि का चेक इन्हें दिया जा रहा है। इसी श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए श्री जगदम्बा कुमार जी, मत्स्य तालाब निर्माण के लिए अनुसूचित जाति उपयोजना के अंतर्गत इन्हें 72,000 रुपए का चेक प्रदान किया जा रहा है। अगले लाभार्थी है श्री बलबीर सिंह जी, ट्राउट रेसवे निर्माण के लिए राष्ट्रीय कृषि विकास योजना के अंतर्गत 2 लाख रुपए की धनराशि का चेक इन्हें दिया जा रहा है। इसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए समाज कल्याण विभाग के जो लाभार्थी हैं उन्हें अनुदान स्वीकृत होने के पश्चात स्वतः स्वरोजगार।
तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। आप देखते रहिए IndiaVoice. नमस्कार।